नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जितन सिंग राजपूत और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल राजपूत टेकनिकल दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि एर कूलर में जब कूलिंग प्रावलम होती है तो उसे किस प्रकार से सॉल्व किया जाता है उसमें किस प्रकार की प्रावलम आती है और साथ ही हम कुछ इसमें मैंटेनेंस टिप्स आपको इस वीडियो में देने वाले हैं तो पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को शुरू से लेके अंतक देखते रहे हैं, आईए वीडियो शुरू करते हैं, आप देख सकते हैं, आपके सामने एक यहाँ पर एर कूलर रखा हुआ है, जो की विंटर सिंफनी का एर कूलर है, इसमें कूलिंग की प्रॉलम आ रह करेंगे, तो आईए, हम वीडियो शुरू करते हैं, आप देख सकते हैं, यह इसका बैक पोर्षन है, इसकी बॉड़ी में, यह करम में लिए हुए दो पैड लगे हुए, जो एयर कूलिंग पैड है, आप देख सकते हैं, आपको हम करीब से दिखाते हैं, इसमें जो पैड पे लग्ए हुए हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कौलर को हम चालू करते हैं तो जो मोटर जब मूव करती है और जब ब्लैड मूव करती है cooler की fan motor की जो blade है move करती है तो अंदर की जो air होती है उसको ये सक करके और बाहर की और आपको सामने से ठंडी आवा आती है तो इसमें जो fan motor है वो air को pad के थूँ सक करती है बट यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारी dust यहाँ पर मिट्टी जमा हो गई है तो इसमें क्या होता है कि बहुत कम air यानि ये सक कर पाता है fan और इससे क्या होती ही आपकी cooling भी कमाती है हवा भी कमाती है और साथ में motor heat होके और motor के जलने की chances भी बढ़ जाते हैं और आपकी जो electricity का बिल है वो भी ज़्यादा आता है क्योंकि motor पे load आता है ओवर लोड होके motor चलती है तो इस case में season खतम होने के बाद जब नया season शुरू होता है तो आप ये pad को आप हमेशा change करें जिससे क्या होगा कि और आपको ठंडी हवा लगातार मिलती रहेगी तो कि ये पूरा jam हो जाता है काफी मिट्टी season में आपकी खती हो जाती है तो आपको ये इस पकार से हर साले आने इसके pad को change करना चाहिए तो आज हम आपको इसी के बारे में बताने वाले हैं कि pad को किस पकार से change करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर एक दो और दो hidden screw यहाँ पर साइड में दिये हुए रहते हैं दोनों साइड में यहाँ पर आपको दिखा देते हैं यह आप देख सकते हैं यह hidden screw यहाँ पर दिया हुआ है यह ऐसे total चार screw रहते हैं एक स्कूर यहां पर दिया हुआ है आप देख सकते हैं यहां पर एक फिरड़न स्कूर है इन चारों स्कूर को हम यहां से ओपन करेंगे और यह पैट को हम बाहर करेंगे आप देख सकते हैं हमने इसके जो बैक कवर है उसमें चारो इसकूर जो लगे हुए थे हमने ये ओपन कर लिए है अब हम आपको पैट को हम यहां से खोलेंगे यहां पर आप देख सकते हैं बहुत सारे यहां पर लॉग दिया हुए हैं तो यहां से इन लॉग को खोल के हम यह पैड को दोनों पैड को बाहर निकालेंगे इस प्रकार से ये लोग को यह दिया प्रब्रॉरk को सिद्क है कि कि लॉक। इस प्रकार करें आईसे लॉप को हटाएंगे ऑपपर भी यह द० 빠ख दिया हुए इस पकार के हम इनको प्टाएंगे हमने इनके लॉक्स सारे उपन कर लिए हैं अब इसको इस पकार से इंकाल लेते हैं साइड जो पैनल है इनको यहां से हटा लें यह हमने पैट हटा लिए है यह साइड वाले पैट को भी हटा लिए अब देख सकते हैं हमने दोनों साइड के कुलिंग पैट हटा लिए हैं और आपको यहां पर कुछ दिखा देते हैं आप आप देखिए यहां पर जो बहुत सारे जो स्कुरू लगे हुए हैं नडड बोल्ड लगे हुए हैं यहां पर आप देख सकते हैं काफी रस्ट वगरा लगी हुई है जणग लगी हुई है यहांपर यह जो आपके इस्कू लगे रहते हैं यहाँ पे सब रस्त आजाती है और यहाँ साइद में भी आप देख सकते हैं यहाँ भी देखिए यह रस्त लगी हुई है यहाँ पे इन सब को जब आप सीजन खतम होता है या सीजन शुरू होता है उस तवी नडबोल्ड पे आप आइलिंग और ग्रीजिंग आप यह इस प्रकार से मशीन आइल उसको आप यहां पर ऐसे लगा के इसको आइल लगा दीजिएगा ऐसे और साथ में यहां जो मोटर रहती है मोटर में भी यहां पर एक होल दिया हूँ रहता है जहां पर आप इस पकार से एसाillonो से लगा दीजिए इस पकार से बढ़ते हुआ है इसको शाफ्ट में जो भूर भू था लगा हुआ पुब हें, वहाँ पे आप इस प्रकार से ऐल लगा दीजी और साथ में बाकी जो नटबोल्ट हैं वह सब जगे यह आप ग्रीस लगा लीजिए जैंगरीस है यह आप ग्रीस यहां पर सब भी नटबोल्ट पे इस प्रकार से सीजन शुरू होने पर और सीजन खत्म होने के बाद आप ये इस प्रकार से ग्रीस लगा लीजिए इससे आपकी रस्ट नहीं लगीगी और कभी भी जब इसको नट बोल्ट को ओपन करना रहेगा तो इसे लिए आपका नट बोल्ट ओपन हो जाएगा ऐसे सब भी जगे पर आप जितने भी स्क्रू नट बोल्ट हैं वहाँ सब भी जगे ऑईल और ग्रीस लगा लीजिए अब देख सकते हैं यह हमारे जो दोनों पैट रखे हुए हैं इन में जो साइड में जो स्कू लगे हुए हैं यह छे छे स्कू लगे हुए हैं यहाँ पर बीच में नौ यह सारे जितने भी स्कू लगे हुए हैं यह सभी हम दोनों पैट से ओपन करेंगे ओपन करने के रखा हुआ है इसको हम इन दोनों साइट वले पेड होलडर में लगाएंगे तो आप देख सकते हैं हमने इनके सारे इस्कूरू को ओपन कर लिया है यह सारे स्कूरू हमारे निकल चुके हैं अब हम इसको पेड को यहां से निकाल लेंगे आप देख सकते हैं ये पैड पूरी तरब से सड़ चुका है इसमें धूल मिट्टी लगी हुई है ये पूरा चोक हो गया है तो इसको हम पूरा चेंज करेंगे नया जो पैड है वो हम यहां पे रिपलेस करेंगे इसी प्रकार से हम जो दूतरा वाला जो पैड होल्डर है इस से भी श्कू यहां से निकाल लेंगे इस सब economic को निकाल लेंगे इनको पुराने वाले पैड पड़े हुए हैं जिन में जूल मिट्टी लगी हुई थी पुरी डस्ट आ रही थी अब इनको हम कूलर में फिट करेंगे यहां पर हम इस तकार से कूलर में वापस कि करेंगे अब आप देख सकते हैं हमने दोनों साइड पैनल को फिट कर दिया है यहां पर सारे स्क्रू हमने इसमें लगा दिये हैं अब यह हमारा कूलर पुरी तरह से रेडी हो गया है अब इसमें प्रॉपरली कूलिंग आईगी तो कि हमने यह पूरे पैड नए लगा दिये हैं तो उमीद है दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलिए मिलते हैं नेक्स्ट एक्साइटिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई थैंक यू